आज हम बनाने जा रहे हैं पंजावी छोले धावे जैसे बनाएंगे बिल्कुल खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं पंजावी छोले और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे क्यों आगे भी आपको मेरे चैनल पर अची रेस्पी देखने को मिलेगी तो आईए बनाते हैं हम पंजाबी छोले उसके लिए हमें सामान चाहिए 200 ग्राम छोले लिए हैं हमने इसको हमने बॉयल कर लिए हैं तेश पत्ता लिया है कसूरी मैथी लिए कि लॉंगे लिए हैं अमने काली मिर्श पाउडर पेल हल्दी पाउडर आधी से भी आधी चमज नमक स्वाध अनुचाण धनिया पाउडर एक चमज लिए हैं हमने जीरा लाल मिर्श पाउडर आधी से भी आधी चमज तमातर लिए हमने esok 500-500 ग्राम प्याज लिए हारी मिर्च अद्रक लैसुन लिए लैसुन की अमने दो पोती लिए और धनिया और हमने छोले मसाला लिया है तो आईए बनाते हैं पंजाबी छोले कडाई रख लिए कडाई गरम उचुकी है इसमें तेल डालेंगे तेल गरम हो रहा है तेल गरम हो चुका है इसमें जीरा डालेंगे इसमें काली मिर्च और लोंग हमने चार पांच कूट ली है तेज पत्ता डालेंगे मिला लेंगे इसको इसमें टमाटर प्याज हमने सब कुछ ग्राइंड कर लिया है खटा बहुती सरल तरीके से बनाना बता रहे हैं आपको पंजाबी छोले अची तरीके से पकने देंगे मसाला भूंज लेंगे अच्छा अब इसमें मसाले डालेंगे दनिया डालेंगे लाल मिर्च पाउडर हल्दी पाउडर नमक स्वाद अनुसार कसूरी मेती डालेंगे कसूरी मेती को अच्छी तरीके से रगड लेंगे इसको इसमें डाल देंगे अब इसको अच्छी तरीके से पकने देंगे अच्छी तरीके से मसाले भूंज जाए हमारे मसाला हमारा पप चुका है अब इसमें हम सोले डालेंगे मिला लेंगे इसको इसको अच्छी दरीके से मिला लेंगे अब इसमें पानी डालेंगे थोड़ा सा पानी डालेंगे विल्कुल यह पानी आमने छोले जो वाइल किये उसमें से निकाला हुआ था अब इसमें छोली मसाला डालेंगे कसूरी मेती डालेंगे उपर से थोड़ी सी और इसको मिला लेंगे पांच मिट तक इसको पकने दिनगे पांच मिट सुकिए मेर जोले पक चुकिए इसमें दनिया डालेंगे कटा हुआ इसको निकाल लेंगे हम पंजाबी छोले बनके तयार है पंजाबी छोले बनके तयार हैं बनाएं खाएं और आप अब में बताएं कि आपको अमारा वीडियो कैसा लगा है और अगर आपको अमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें सब्सक्राइब करें तथा शेर जरूर करें धन्यवाद